इन्होंने लोगों की आखों में दूल जोग का है ये दावा करते थे पचेतर पार का और इनकी सीट आई चारीस और इन्होंने फिर जो लोग इनको जमना पार करने की बात कहते थे उस पार्टी के साथ जेजेपी के साथ गठ बंदन कर लिया और ये गठ बंदन नहीं ठक बं जो दावा ये करते हैं हमने विकास किया और वबस्था बदली, मैं यह बान के चलता हूँ, शीवे लूटने के कोई काम नहीं कि, करोना काल आया था, ना रेमडे शीवर थी, ना उक्सीजन थी, ना बैड थे, ना उस्पिटल में को डॉक्टर थे, ये दोनों हातों से सराब पेज करके लूट रहे थे और शुराब गोटाला कर रहे थे, धान गोटाला कर रहे थे, अरजिस्ट्री गोटाला कर रहे थे, इन लोगों ने ऐसे काल को भी नहीं बक्सा जहां लोग डर के बहुल में थे, और किस परकार से, आपके सामने ही तो है, ये कहते हैं कि हमने और करजे पे करजा ले रहे हैं, और करजे लिए जाते हैं, प्रन्तू विकास किये जाते हैं, हरियाना प्रदेश में विकास की तो कोई एक इंट भी नहीं लगी, कि आप देखोगे किस परकार से आज स्थिति बनाई, कि रक्षके वक्षक बन गए हैं, बाड़ खेत को खाती दर्या के किनारे खुद पानी चोस गे विजली खंबे चाटके जल गर हैं तो जल नहीं विजली गर है तो विजली नहीं एक-एक मुद्दे पर कैसे आपको बताऊं कि जिन से ये देश, परदेश और समाज ये आसा करता है कि वो हमारा को इमान रखेंगे, इज़त रखेंगे एक पेवे के मंतरी ने कैसे एक जूनियर कोच के साथ व्यार किया जो मैं आपके इस चैनल पर कह भी नहीं सकता अब बाड़ खेत को मैं इसलिए कहता हूं खा रही है कि हर विदायक, हर आपके मंतरी कमीशन खोरी में और केवल पैसा कमाने में लगे हूए हैं, जेबें बरने में लगे हूए और इसी परकार से किसानों को कितना तंग किया कि सबसे ज़्यादा तो एम रोल किसानों का होता है किसी प्रकती में तीन काले कालून बनाए, साथ सो से ज़्यादा जाने चलेगी तिन सो सीदन अंदोल रहा, एम एस पी का कानून नहीं बन सकया फिर इन्होंने कहा कि हम इस परकार का कानून बना रहे हैं कहने लगे कि कमपनियों को ठारा परतिसत का लाब पहुचाना है और किसी भी BPL कार्ड को या किसी किसान को सबसीडी नहीं मिलेगी वो भी सलेक्ट कमैटी को किसानों की मैनत की वज़े से ही गया और फिर हरियाना प्रदेश में बावंतर योजना कहते हैं किसानों से पूछिए आप उनसे पूछिए जिसने गोबी पैदा करी होगी उनसे पूछिए क्या हालात हुई किसी ने टमाटर लिया ही नहीं प्याज किसी ने खरीदा ही नहीं आज सरसूं का रेट दे दिया मैस पी 54 रपीय प्रन्तु एक अजार पीये परती क्वेंटल के हिसाब से उसको लूटा जा रहा है और हर्याना प्रदेश तो पहला राज्य था 20 साल से तो मैं देखता रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा गन्ना का रेट दिया किसानों ना जब सुगर मिल बंद कर दिये दब जाके 10 रुपे बढ़ाया और हम आज भी 8 रुपे परती क्वेंटल के हिसाब से पंजाब के किसान से हम कम ले रहे हैं किसानों की डैनी आहालत के लिए ये लोग जुम्मेवार हैं किसानों के उपर सिर्फे करजे चड़े और आप बेरोजगारी में अरियाना प्रदेश नंबर एक का सुबा बनिया CMIE की रिपोर्ट में 25 लाख नोजवान बेरोजगार हैं और इन लोगों ने ये जूट बोला कि हम ऐसा कानून बढाएंगे लगने वाली हर इंडस्ट्री और फैक्ट्री में अरियाना प्रदेश के 55 प्रतिसत लोजवान लगेंगे वो भी ठंडे बस्ते में रख दिया गया अगनी वीर योजना सुरू कर दी जिसकी वज़े से ये फोज भी ठेके पे दे दी कभी फोजी बरती होते थे उनकी पैंशन होती थी उनको कांटीन से समान सस्ता मिलता था और उनको सवस्ते सेवाईं भी हंस्ताड़ों अच्छी मिलती थी परंतु ये तो 4 साल के बाद उनकी छुटी हो जाएगी USA में जाकर के Kaneda में जाते हैं Australia जाते हैं England जाते हैं डोंकी वीजा लेते हैं जिस माँ बाप ने उनको प्यार प्रेम से पाला था आज सास मुदर पार जाकर के जाना तेली पे रखके डोंकी बीजा लेकर के दूसरे देशों में अपना जीवन यापन करने की सोच लिए यहां से लोग बेरुखी होकर के वह ना जाने कैसी कैसी मजदूरी करते होंगे कैसे कैसे काम करते होंगे इस बात का अंदाजा नहीं लगा जा सकता और इन्हों ने जिस परकार से नोजवानों के साथ और किसानों के साथ खिलवाड किया वह इंकरीब लोगों को भी बहुत तंग किया इन्हों ने का कि परिवार पहचान पत्र बनाओ एक लाख ऐस्सी अजार जिसकी आमदनी दर्ज होगी उसकी बुड़ापा पैंसन काट दी इन्हों ने पीड़े काट काट दी परदान मंतरी आवास योजना के तैट एक भी मकान ने नहीं बनाया और ये लोगों को केवल लूट में लगे हुए हैं आप ये देख लो कौन है आज आपके सामनी तो है ये अंदोलन करने आते हैं यहां पर आती हैं असावर कर उन पर लाठी बर्शा देते हैं किसान आते हैं उन पर लाठी बर्शाते हैं अगर सरपंच आते हैं उन पर लाठीयां ओल्ड पैंसन स्कीम बाहर किराने के लिए क्रमचारी आते हैं उनों पर लाठियां, गोडियां परशाही जाती हैं, उनके उपर पाने की बुछारें भेंकी जाती हैं, मुकदमें बना दिये जाते हैं, ये सरकार दमनकारी है, तानासाही है और जनता का विश्वास खो चुकी.